दोस्तो हमारी आज की कहानी बहुत ही जान्दा गरम और होट है जिसे देखके आपका भी टुंडुना जग उठेगा सो मुवी को ध्यान से और समल के देखना लेकिन दोस्तो मैं आपको बता दू यह मुवी की इस्टोड़ी थोड़ी वियर्ड है जो हमारी देश के कल्चर के हिसाब से बिल्कुल भी स्यूटेबल नहीं है दोस्तो हमारी आज की कहानी एक लड़के के बारे में जो होमो सेक्सवल होता है लेकिन उसकी मदर उसे सेक्स करना सिखाती है सो अब इंट्रो काफी हुआ चलिए आते हैं वीडियो पर पर दोस्तो वीडियो पर आने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी वीडियो देखने का रिस्पॉंस जरूर देए वीडियो को लाइक या डिसलाइक करके या फिर अपने ओपिनियन कमेंट में देखे हमारी मूवी का नाम है सेवेज ग्रैस जो साल 2007 में रिलीज होई थी मूवी के इस्टाट में हम बारबरा नाम की काफी ब्यूटिफुल लेडि को देखती है साथ ही उसके हस्बेंड ग्रूग को देखते हैं इन दोनों का एक बेटा भी है जिसका नाम टॉनी है लेकिन ग्रूग अपने बेटे टॉनी को जाना प्यार नहीं करता वहीं उसकी मा बारबरा टॉनी को काफी प्यार करती है अब ये दुनों लोग एक party में जाने के लिए radio होती हैं लेकिन अपने बेटे के देखभाल के लिए वो meet को घर पर ही रोक के जाती हैं अब party में आने के बाद यहां के सारे आदमी बारबरा को ही देखते हैं क्योंकि बारबरा सच मुझे काफी hot and sexy लग रही थी फिर फानली बारबरा एक टेबल पे बैट जाती है और अपने दोस्तों के साथ डिनर किरती है जहां बारबरा अपनी एक friend सुमोन से पूछती है क्या वो 10 million dollar के लिए किसी इंसान का meet खा सकती है पर सुमोन मना कर देती है फिर बारबरा अपने husband group से पूछती है क्या वो 10 million dollar के बदले सुमोन के साथ सो सकता है लेकिन group बारबरा के इस question का कोई answer नहीं देता even उसे बहुत गुस्सा आता है अब दुवारा से बारबरा group से पूछती है क्या वो पार्टे के बाद मुझे किसी आदमे के साथ बेज सकता है तो group गुस्से से हाँ आप जा सकती हो और होता भी ऐसा ही या पार्टे खतम होने के बाद बारबरा एक अंजान आदमे से lift लेती है और उसके साथ चली जाती है और group अपने घर आ जाता है और लेड जाता है अब रात में बारबरा घर आती है और टोनी को देखने के लिए जुकती है पर group उसे पीछे से काफी अजीब निजरों से देख रहा था अब हमें कई सालग बात की कहाने दिखाए जाती है जहां टोनी काफी बड़ा हो गया है और वो अपनी मौम के साथ ही रहता है क्योंकि उसके डैड ग्रूग अक्सर बिजनस के लिए बाहर ही रहती है फिर एक दिन बारबरा और टोनी बाहर गुमने जाती है जहां बारबरा टोनी से पूछती है बेटे तो मुझसे कितना प्यार करते हो तो टोनी बोलता है मा आपसे मैं दुनिया मैं सबसे जाना प्यार करता हूँ आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ तो बारबरा बोलती है क्या सच मुछ तो मेरे लिए कुछ भी कर सकते हो तो टोनी बोलता है हा मा फिर कुछ दुन बाद गुरूग अपने फ्रेंच दोस्तों को घर लेके आता है और अपनी फैमिली टॉनी और बारबरा से इंट्रिडूस करवाता है लेकिन बारबरा अपने बेटे टॉनी को इंड्रिडूस करवाती है और बोलती है कि मेरे बेटे को काफी अच्छी फ्रेंच चाहती है और ये आप लोगों को एक फ्रेंच बुक पढ़ के दिखाएगा लेकिन टॉनी फ्रेंच बुक को बहुती कम्यानी अच्छे से नहीं अब ग्रूग भी बारवरा से गुस्सा होकर रात में एक होटल में जाकर रुकता है लेकिन रात में बारवरा ग्रूग को मनाने के लिए होटल में जाती है लेकिन वो मनाने के वज़े उसके साथ वहीं डुपचिक डुपचिक करने लगती है यानि आप समझ गए वो क्या करन और टॉनी बातरूम में नार आ है लेकिन ये इस देख ग्रूप को काफ़ गुस्सा आता है और यहां हमें पता चलता है कि हमारे टॉनी भाई थोड़े से बीच के आदमी है थोड़े के मादब पूरे ही बीच के है फिर हम कुछ सालों बात के सीन देखते हैं जहां टॉनी अब बड़ा हो चुका है जो अपने दोस जैस के साथ एक बीच पे सुट्टा बार सुट्टा बार यहने इंजॉय कर रहा है और लड़कों को ताड़ रहा है फिर अगले दिन टॉनी को उसे बीच पे ब्लैंका नाम के एक होड़ बंदी दिखाए दीती है और यह दुनों लोग बात करते हैं और बात करते हुए वो टॉनी के साथ काफी क्लोज हो जाती है फिर अगले दिन वो ब्लैंका के बारे में अपने पेरेंस को बताता है तो बारबरा सोशती है कि फारेली मेरा बेटा माचो मैन बन गया और वो भी अब पिचकारियों की धार मारेगा और इसलिए बारबरा टॉनी के इस कारनामे से काफी खुश होती है वा बेटा वा बारेटा वा बार्च करती अब नेक्ट टॉनी की पेरेंस बलैंका से मिलते हैं और उसे लेके पार्टे करने के लिए एक बार में जाती है लेकिन पार्टे में ग्रूप बलैंका पर डोरे डालता है यानि अपने बेटी की गल्फरेंट पर डोरे डालता है फिर रात को ये चारो लोग एक होटल में रुकते हैं जहां टॉनी और ब्लैंका एक ही रूम में सोती हैं और रात को पहली बार टॉनी बाइक किसी लड़की के साथ डुपचुक डुपचुक करता है लेकिन थोड़ी देर में उनकी पिछकारे की दम निकल जाती है और वो ठंडे पड़ जाती है फिर कुस दुनों बाद हम बारवरा को देखते हैं जो किसी काम से एयरपोर्ट पे गई थी पर वहाँ वो ग्रूक को ब्लैंका के साथ देखती है तब बारवरा समझ जाती है कि ग्रूक और ब्लैंका का चक्कर चल रहा है और ये गरम सिंदह के वो गुस्टे से वाहाँ से निकल जाती है अपनी गुल्लक की छेद में पानी बरूआती है और सान्त होती है फिर घर आ जाती है पर यहां आके वो अलगी नेजारे देखती है वो देखते कि उसका बेटे टॉनी अपने दूर्ट जैक के साथ पलंग तोड़ रहा है और ये देखे उसे काफी गुशा आता है फिर कुछ दुनों बाद वो अपने बेटे टॉनी को ग्रूग की सच्चा ही बता देती है कि ग्रूग और तुमारी गल्फ्रेंड ब्लांका का नैन मटकका चल रहा है फिर कुछ दुनों बाद अकिला होनी के वज़े से बार बरा भी एक फ्रेंड बना लीती है जिसका नाम सैम होता है और वो उसी के साथ रहती थी और सैम भी उसका काफी अच्छे से ख्याल रखता था मतलब उसकी सारी जरूड़तें पूरी करता था जो ग्रूग पूरा नहीं कर पाता था समझे रहो ना फिर नेक्स डे टॉनी भाई सैम से बात करते हुए देखे जाते हैं जहां टॉनी को पता चलता है कि सैम भी टॉनी का इस जुलवा वाई है यानि वो भी एक होमो सेक्सुल है समझे रहो ना मतलब बीच का थोड़ा सा यहां वा हो सकता है लेकिन बीच का कनफरम है फिर नेक्स डे जब वो नहां के आता है तो वो बैट पे सैम और अपनी मॉम को देखता है तो वो भी इस मॉमेंट को इंजॉय करने के लिए उनके साथ में लेट जाता है पर नेक्स डे बारबरा सैम को अपने बेटे के साथ ऐसा करने के लिए काफी डाटती है कि तुझे मेरे बेटे के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। अब कही न कहीं टॉनी अपने डैड ग्रूप को एक और मौका देना चाहता था। तो इसलिए वो एक लेटर लेके ग्रूप के गढ़ जाता है और वो उस लेटर को बाहर मिट्टी में चिपाने लगता है। लेकिन ब्लैंका उसे ऐसा करती है और वो बाहर आती है पर टॉनी लेटर को वहीं मिट्टी में गाड़ के भाग जाता है। और इस लेटर में लखाता कि डैड हमें आपकी बहुत जरूरत है प्लीज आप बापस आजाओ। और इधर घर पे बारवरा एक पैंटिंग बना रही थी और पैंटिंग बनाती है वो रोने लगती है कि तभी उसके पास सैम आता है और उसे समालते हुए ये दोनों लोग पलिंग तोड किरिया आरम कर देते हैं। सुसाइट करने की कोशिश भी करती है लेकिन टॉनी उसे बचाने के लिए जल्दी सा होस्पिटल ले जाता है फिर नेक्स डे ग्रूक और बारवरा की एक फ्रेंड टॉनी से मिलने आती है वो टॉनी को बताती है कि तुम्हारे डैड ग्रूक अजीबी किसम के साय को इंसान है और वो बिल्कुल भी ठीक आदमी नहीं है तो तुम लोगों को उनसे दूरी रहना चाहिए फिर कुछ दूनों बाद हम बारवरा और टॉनी को एक फ्रेंड में देखती है जहां ग्रूक और बलैंका भी आये होती है लेकिन ग्रूक अपने बेटे टॉनी और बारवरा से बिल्कुल भी बात नहीं करता और अब कुछ महीनों बाद बारवरा और टॉनी लेंडन सिफ्ट हो जाते हैं जहां बारवरा और टॉनी नए नए दोस्त बना लेते हैं फिर कुछ दूनों बाद बारवरा अपनी एक फ्रेंड के साथ मिलने जाती है और घर आके टॉनी बार तोनी की दमागी हालत खराब हो जाती है और फिर इसके कुछ दुन वाद टॉनी और बारवरा में किसी बात को लेके लड़ाई हो जाती है और साय को टॉनी भाई चाकू से अपनी मोम को मार देती है और मारने के बाद वो पुलिस को कॉल भी करता है और पुलिस के आने तक वो Tony ने suicide कर ली है और इस तरह इस movie का end हो जाता है सो दोस्तों देखा ना आपने Hollywood की cultures और वाँ की movies पता नहीं वाँ के director और producers क्या सोच के इस तरह की movies बनाते होंगे और वैसे भी दोस्तों हर गलत चीज और नाजेश चीज का end गलत ही होता है और सच में हमारा इंडिया बहुत चांदा अच्छा और सेफ है इन चीजों को ले करके So thanks for watching दोस्तों